Hello friends, welcome back. इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ लव इन द एयर के स्पेशल एपिसोड को। गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो स्टार्टिंग में दिखाया जाता है रेन और स्काई को एक साथ, जहाँ पर रेन सवाल करने लगता है स्काई से, क्या हुआ है तुम्हें? स्काई कहता है तुम बताओ तुम्हें क्या हुआ है। यहाँ पर उसे कहता है रेन, पहले मैंने पूछा है ना, तुम बताओ, काफ़ी परेशान लग रहे हो मुझे। यहाँ पर स्काई कहता है तुम भी मुझे परेशानी नज़र आ रहे हो। रेन कहते हैं अरे बता भी दो ना क्या हुआ है। रेन यहाँ पर कहने लगता है स्काई से, कहीं ऐसा तो नहीं है। यहाँ पर उसे बोलने नहीं देता स्काई और कहता है ऐसा कुछ नहीं है, मेरी ना तो फाइट हुई है पाए से और ना ही उसकी फैमिली से। यहाँ पर रेन कहता है फिर क्या हुआ है। सो यहाँ पे हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं पाई को ऑफिस में उसकी सेक्रेटरी के साथ, जहाँ वो काफ़ी खुश नज़र आता है। तो उसकी सेक्रेटरी पूछने लगती है आज आप इतने हैप्पी क्यों हैं सर? तो यहाँ पर उससे कहने लगता है पाई, क्योंकि आज शाम को मेरी डेट है और मेरा बॉयफ्रेंड यहाँ पर आने वाला है, आज से पहले वो कभी यहाँ पर नहीं आया है। तो यहाँ पे सेक्रेटरी कहने लगती है पाई से, ठीक है तो सर मैं मिस्टर स्काई को रिसीव करने के लिए चले जाती हूँ। यहाँ पर पाई कहता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अभी तक वो नहीं आया है, जब वो ऑफिस पहुँच जाएगा तो वो मुझे कॉल कर लेगा। तभी हम देखते हैं पाई और उसकी सेक्रेटरी को आवाज़ सुनाई देती है स्काई की, तो वो एकदम दौड़ते हुए जाते हैं, जहाँ पर दिखाया जाता है हमें स्काई को पाई के ब्रदर के साथ, जो उसे प्यार से हग कर रहा होता है और उसे बार बार क्यूट बोल रहा होता है। एकदम से यहाँ पे कहने लगता है पाई अपने ब्रदर से कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। उसका ब्रदर कहता है आप भूल रहे हैं कि ये डैड की कंपनी है, सो इसलिए मैं भी यहाँ पर आ सकता हूँ। और वो आगे कहने लगता है कि आप कितने टेरिबल हैं, आपने स्काई को नीचे ही छोड़ दिया वेट करने के लिए। यहाँ पे तभी स्काई कहने लगता है पाई से, नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं तो तुम्हें कॉल करने वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर तुम्हारा ब्रदर आ गया। यहाँ पे उसका ब्रदर कहता है स्काई से, प्लीज़ आप इनसे बात मत कीजिए, हम दोनों यहाँ पे साथ में आए हैं ना। यहाँ पर पाई का ब्रदर स्काई से कहने लगता है अगर आपको मेरे ब्रदर अच्छे से ट्रीट नहीं करते तो आप मेरे पास आ सकते हैं, मैं आपका अच्छे से ख्याल रखूँगा। ये सुनते ही यहाँ पर पाई हाथ पकड़ता है स्काई का और उसे अपनी तरफ खींच लेता है और अपने ब्रदर से कहता है कि तुम इसे हाथ भी नहीं लगा सकते और ना ही हक कर सकते हो, इसे हक करने का अधिकार सिर्फ मुझे है क्योंकि ये मेरा बॉयफ्रेंड है। और यहाँ पे पाई कहने लगता है स्काई से कि तुम्हें इसकी कोई बात सुनने की ज़रूरत नहीं है और ना ही इसके साथ कहीं जाने की, अगर ये तुम्हारे लिए कोई गिफ्ट लेके आता है तो उसे भी तुम एक्सेप्ट मत करना क्योंकि तुम्हारे लिए गिफ्ट मैं लेके आऊँगा। और यहाँ पे वो काफ़ी गुस्से से अपने ब्रदर को देखने लगता है। यहाँ पर पाई का ब्रदर कहने लगता है पाई से कि स्काई को मेरे साथ जाना होगा क्योंकि मॉम इससे मिलना चाहती है और उन्होंने रेस्टोरेंट बुक कर लिया है। यहाँ पर पाई कहने लगता है अपने ब्रदर से कि मॉम इससे कैसे मिल सकती है, उन्हें तो पता भी नहीं है कि ये आज यहाँ पर आया है। और पाई यहाँ पे मना करने लगता है स्काई से कि तुम इसके साथ कहीं मत जाना। यहाँ पर पाई का ब्रदर कहता है अरे नहीं, सच में मॉम इससे मिलना चाहती है।
तभी यहाँ पर जो पाई का ब्रदर होता है वो मैसेजेस करने लगता है। पाई उससे पूछता है कहाँ मैसेज कर रहे हो, तो उसका ब्रदर कहता है मैंने मॉम को बता दिया है कि यहाँ पर स्काई आ गया है, सो अब इसे मिलने के लिए जाना होगा मॉम से। यहाँ पे वो दोनों एक दूसरे से बहसबाजी करने लगते हैं। यहाँ पर जो पाई की सेक्रेटरी होती है वो स्काई से कहने लगते हैं प्लीज़ आप साइड में आ जाइए वरना आप क्रेज़ी हो जाएंगे इनकी बातें सुन के। तो यहाँ पे एकदम से पाई और उसका ब्रदर सेक्रेटरी से कहता है कौन क्रेज़ी हो जाएगा। यहाँ पर कहने लगता है स्काई क्या ठीक है ये दोनों इस तरीके से बहसबाजी कर रहे हैं। सेक्रेटरी कहते हैं इट्स ओके, सभी लोग भी पाई को थोड़ा परेशान कर रहे हैं क्योंकि वो आपको लेकर कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिव फील कर रहे हैं। तो यहाँ पे सेक्रेटरी कहने लगती है आप मेरे साथ ऑफिस में अंदर चलिए, वो तो वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं पाई कहने लगता है अपने ब्रदर से कि तुम्हें स्काई के साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए, क्या तुम भूल गए हो वो मेरा बॉयफ्रेंड है। यहाँ पर पाई का ब्रदर उससे कहता है आपकी भी तो गलती है, आपने उन्हें ग्राउंड फ्लोर पर वेट करने क्यों दिया। यहाँ पर पाई कहता है मैंने उसे वेट करने नहीं दिया, तुमने सुना नहीं, स्काई मेरे पास कॉल ही करने वाला था। इस तरीके से वो दोनों यहाँ पे बहसबाजी करते हुए दिखाए जाते हैं। यहाँ पर ये सारी बातें स्काई रेन को बता रहा होता है तो रेन हंसने लगता है और कहता है ओ माय गॉड, मतलब कि सभी तुम्हें लेके आपस में झगड़ रहे हैं, पाई तुम्हें अपने पास चाहता है, उसके सिबलिंग्स और साथ में उसके मॉम डैड भी। तो यहाँ पर रेनू से कहने लगता है कमाल है स्काई, तुम तो सभी के फेवरेट बन गए हो, ख़ास तौर पे अपने मदर इन लॉज के। यहाँ पर उससे कहता है स्काई ऐसा कुछ नहीं है, बस मैं किसी को अपसेट नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ कि पाई की फैमिली मुझे लाइक करे। यहाँ पर फिर स्काई पूछने लगता है रेन से तुम्हें क्या हुआ है, तुम भी काफ़ी परेशान हो। पहले तो रेन मना करता है। तो यहाँ पर स्काई कहने लगता है कहीं ऐसा तो नहीं है तुम्हारे और पायु के बीच में फ़ाइट हुई है। रेन कहता है नहीं, मेरे और पायु के बीच में कोई फाइट नहीं हुई है, बस मैं परेशान हूँ क्योंकि पायु इतना अट्रैक्टिव नज़र आता है और सभी उसे देखते हैं। सो यहाँ पे एक और फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं रेन को जिसने कुछ ट्रेडिशनल कपड़े पहने होते हैं, जहाँ पर उसे सिग और स्काई रेडी करते हैं। पहले रेन कहता है तुम लोगों ने मुझे इस तरीके से क्यों ड्रेसअप किया, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। स्काई कहता है प्लीज़ करना पड़ेगा क्योंकि आज एक फंक्शन है जिसमें तुम्हें पार्टिसिपेट करना है। यहाँ पर कहने लगता है रेन ठीक है तुम्हारे लिए मैं कर लेता हूँ। सिक कहता है क्यों, उसके लिए क्यों, मेरे लिए क्यों नहीं, क्या मेरा फेस इतना ख़राब है कि तुम मेरे लिए ये सब कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे सिक से कहने लगता है रेन ऑफकोर्स क्योंकि मैं तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं करता। यहाँ पे उन दोनों के बीच में नोकझोंक चल रही होती है। तभी हम देखते हैं प्ले यहाँ पर लेके आ जाती है अपने साथ पायु को, जो वहाँ पर कुछ ट्रेडिशनल ड्रेस पहन के आता है। सभी उसे देखने लगते हैं और तारीफ़ें भी करने लगते हैं। साथ में यहाँ पे कहने लगता है एकदम से रेन कि प्ले तुम क्या कर रही हो मेरे पायु के साथ। तो यहाँ पे प्ले कहते हैं कुछ गलत मत समझो, बस मैंने उसे ड्रेसअप करने में हेल्प की है, ये बहुत हैंडसम लग रहे हैं ना।
यहाँ पर सिग कहने लगता है हाँ मुझे फ़ोटो क्लिक करानी है पायु के साथ। तो यहाँ पे रेन मना करने लगता है, कहता नहीं कोई भी मेरे बॉयफ्रेंड के साथ फ़ोटो नहीं क्लिक कराएगा। और यहाँ पे वो कवर अप करने लगता है पायु को ताकि कोई उसे ना देखे। लेकिन फिर भी यहाँ पे जो स्काई होता है वो फ़ोटो क्लिक कराने लगता है पायु के साथ। यहाँ पे सभी लोग परेशान करते हैं रेन को कि नहीं हमें फ़ोटो क्लिक करने दो पायु के साथ, पर रेन सबको रोक रहा होता है। उसके बाद हम देखते हैं रेन अपने साथ पायु को साइड में लेके आ जाता है और यहाँ पे रेन काफ़ी ध्यान से देखने लगता है पायु को। तो पायु से कहता है ऐसे क्यों देख रहे हो, क्या मैं उस ड्रेसअप में अच्छा नहीं लग रहा हूँ? रेन उससे कहता है हाँ बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे हो, अभी के अभी इन कपड़ों को उतार दो। यहाँ पे उसे रोकता है पायु। पायु से कहता है सच में क्या मैं अच्छा नहीं लग रहा हूँ, पर तुम तो चाहते थे कि मैं कॉस्प्ले करूँ। यहाँ पे उसे रेन कहता है नहीं मैं नहीं चाहता था। पायु उससे कहता है ऑफकोर्स तुम चाहते थे, तुमने एक बार कहा था कि तुम मुझे पायलट की ड्रेस में देखना चाहते हो और साथ में रेसिंग सूट में भी। यहाँ पे थोड़ा शर्माने लगता है रेन और, और यहाँ पे रेन शर्माते हुए कहने लगता है हाँ क्योंकि तुम काफ़ी हैंडसम हो और तुम सभी कॉस्ट्यूम में काफ़ी अच्छे लगोगे। और एकदम से फिर कहता है पायु से तुम टॉपिक चेंज करने की कोशिश मत करो, चलो जल्दी से इन्हें चेंज करो, सभी लोग तुम्हें कैसे देख रहे थे और मैंने देखा तुम भी सबके साथ फ़ोटोज़ क्लिक कराना चाहते हो, तुमने स्काई के साथ फ़ोटो क्लिक कराया था वो भी उसके शोल्डर पे हाथ रख के। यहाँ पर उसकी बातें सुन के हंसने लगता है पायु और कहता है ओ माय गॉड मेरा बॉयफ्रेंड तो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हो गया है। यहाँ पे उससे कहने लगता है रिन तुम मुझे फिर से स्टूपिड बोल रहे हो ना। यहाँ पर पायु उससे कहता है प्यार से तुम जानते हो ना स्टूपिड का मतलब क्यूट होता है। यहाँ पर शर्माने लगता है फिर से रेन। रेन आगे कहने लगता है वैसे तो तुम इन कपड़ों में काफ़ी अच्छे लग रहे हो, लेकिन पायु से पूछता है लेकिन क्या? तो रेन कहने लगता है मैं नहीं चाहता कि तुम्हें इन कपड़ों में कोई और दिखे, बस मैं ही तुम्हें इस तरीके से देखना चाहता हूँ। ये सुन के यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हंसने लगता है पायु। पायु यहाँ पे रेन को होल्ड करता है और उसके चिक पर किस करते हुए उससे कहने लगता है ठीक है मैं अपने ड्रेसअप चेंज कर लूँगा, पर तुम्हें भी अपना ड्रेसअप चेंज करना होगा क्योंकि मैं चाहता हूँ ये सारे ड्रेसअप सिर्फ तुम मेरे सामने पहनो, अगर तुम नहीं चेंज करोगे तो मैं जा रहा हूँ सबके सामने ऐसे ही। यहाँ पे रोक लेता है रेन पायु को और कहता है ठीक है चलो हम दोनों साथ में ड्रेसअप चेंज करते हैं। अब ये सारी बातें रेन ने बताई होती है स्काई को, तो वो काफ़ी हंसते हुए कहने लगता है ओ माय गॉड सो तुम इसलिए अपसेट फील कर रहे हो क्योंकि सभी लोग पायु को ट्रेडिशनल ड्रेस में देखकर काफ़ी खुश थे और उन्हें इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहे थे, तुम्हें ऐसा लगता है तुम भी बिल्कुल चाइल्डिश बिहेव करते हो रेन। रेन कहता है नहीं इसमें सारी गलती पायु की है। स्काई उससे कहता है इसमें क्या गलती है पायु की, कोई गलती नहीं है इसमें पायु की। रेन कहता है ऑफकोर्स पायु की गलती है, वो पूरे टाइम कितना ज़्यादा स्माइल कर रहा था, मैं बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहा हूँ उन सब चीज़ों से।